दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर कोई भी मैसेज आता है तो आपको जो है आवाज़ नहीं सुनाई पड़ती है, आपके में आवाज़ आती ही नहीं है, कोई भी साउंड नहीं बजता है। तो आप इसको कैसे सही करेंगे कि आपके व्हाट्सएप पर अगर कोई मैसेज आए तो आपके में साउंड बजे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे अपने एक व्हाट्सएप से दूसरे व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं तो आप देख सकते हैं मैसेज चला गया और यहाँ पर जो है ऊपर हमको यहाँ पर दिखा तो दिया मैसेज आ गया, लेकिन कोई भी यहाँ पे साउंड वगैरह नहीं बजा। तो आपको इसको सही करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपना व्हाट्सएप ओपन करिए और व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको साइड में थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशंस का, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली साइड में दिखेंगी थ्री डॉट्स, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आप रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पर क्लिक करिए और यहाँ पर रीसेट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ से सिंपली बैक कर लीजिए या फिर होम कर लीजिए और उसके बाद आपको चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशंस का। आप देख सकते हैं यहाँ पे नन लिखा है, मतलब कोई नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्टेड ही नहीं है। तो आपको क्या करना है, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोकल रिंगटोन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन्स पर क्लिक करते हैं। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कोई एक नोटिफिकेशन साउंड जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम डिफ़ॉल्ट रिंगटोन सेट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको बैक कर लेना है और अब आप देखिए कि आपके व्हाट्सएप पर message aane par आपको साउंड आ रहा है कि नहीं। अगर आ रहा है तो ठीक है, और आप अपना वॉल्यूम भी देख लीजिएगा, पता चला आपका जो है वॉल्यूम ही जो है डाउन हो, वॉल्यूम ही आपका बंद हो पूरा और आप सोच रहे हो मेरे में साउंड नहीं आ रहा, ठीक है। तो आपके में अगर आ रहा है तो ठीक है, अगर नहीं आ रहा है तब भी तो आपको करना क्या है, आप यहाँ से होम कर लीजिए। आपको व्हाट्सएप पर अपने थोड़ी देर टैप करना है। हम व्हाट्सएप बिजनेस पे टैप कर रहे हैं, बट आप व्हाट्सएप पर भी क्लिक कर सकते हैं। और उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन नोटिफिकेशंस का दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ प्लेइंग साउंड का, आपको ये क्लिक करके ऑन कर देना है। अगर आप वाइब्रेशन भी चाहते हैं तो आप अलाउ वाइब्रेशन भी ऑन कर दीजिए। और जैसे ही आप ये ऑन कर देंगे, अगर आपको फ्लोटिंग नोटिफिकेशन चाहिए, मतलब कोई मैसेज जैसे आए तो रिंगटोन तो बजे ही, साउंड तो बजे ही, साथ ही साथ आपकी स्क्रीन पर भी दिखा दे, तो आप ये भी ऑन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद जब भी आपके व्हाट्सएप पे मैसेज आएगा तो आपको साउंड बजेगा। हम फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिखाते हैं, जैसे कि हमने यहाँ एक व्हाट्सएप से दूसरे पे मैसेज किया तो हमारे में साउंड भी बजा, वाइब्रेट भी किया और यहाँ पे मैसेज भी आ गया, इस टाइप से दिख गया। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।